Hello everyone, welcome to carsinfo. उम्मीद है आप लोग अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज हमारे साथ मौजूद है गैंगस्टर लुक वाली गाड़ी। जी हाँ दोस्तों, ये है स्कॉर्पियो क्लासिक S11 और इसमें आप सबसे पहले स्टार्ट करेंगे इसके बोनेट स्कूप से। तो दोस्तों इसमें जो है पहले की तरह बोनेट स्कूप जो है कंटिन्यू रखा गया है। इसमें बॉडी लाइन में कुछ खास चेंजेस नहीं है, लेकिन फिर भी हम आज की वीडियो में जो है आपके साथ इसके डिटेल रिव्यू शेयर करेंगे और बताएंगे कि ओल्ड स्कॉर्पियो S11 से क्लासिक S11 में क्या चीज़ अपग्रेड की गई है और क्या चीज़ डाउनग्रेड की गई है। तो आप फ्रंट में जो है आप नोटिस करेंगे कि यहाँ पे आपको काफ़ी बड़ी साइज़ की ग्रिल मिलेगी। बीच में जो है यहाँ पे महिंद्रा का न्यू लोगो और सिक्स स्लॉट यहाँ पे ग्रिल मिलेगी। बीच में जो आपको मैट फिनिश दी गई है। नीचे की तरफ अगर आप देखते हैं तो यहाँ पे आपको रिसेस नंबर प्लेट का ऑप्शन मिलेगा। स्किड प्लेट जो है वो आपको सिल्वर फिनिश में मिलेगी। और दोस्तों हेडलाइट में अगर आप नोटिस करेंगे कि पहले जो प्रोजेक्टर लैम्प आता था वो राउंड शेप में आता था, बट अब इसको जो है थोड़ा रेक्टेंगुलर शेप में दिया गया है। और यहाँ पे जो है स्कॉर्पियो का जो लुक पहले से तो कैरी फॉरवर्ड किया गया है, जिसके दौरान जो इसकी आईब्रोज थी वो आज भी कंटिन्यू रखी गई है, उसमें चेंजेस नहीं किए गए हैं। और हेडलैम्प्स में जो है आपको लो बीम में प्रोजेक्टर, हाई बीम में रिफ्लेक्टर बेस, और ये दोनों ही हेलोजन बल्ब के साथ आते हैं। यहाँ पे आईब्रो शेप डीआरएल और यहाँ पे इंडिकेटर, और इसमें जो है आपको कॉर्निंग लैम्प का फंक्शन भी मिलता है। नीचे की तरफ अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे एक सेपरेट डीआरएल दे दी गई है। ये जो डीआरएल है ये इससे ज़्यादा पावरफुल और इसका जो लाइट रिस्पॉन्स है वो भी अच्छा है। नीचे की तरफ जो है आपको फॉग लैम्प दिए गए हैं। तो दोस्तों बहुत से लोगों का सवाल था कि स्कॉर्पियो एन मार्केट में आने के बाद में महिंद्रा जो है अपनी S11 को डिसकंटिन्यू कर देगी, लेकिन महिंद्रा ने मार्केट में इसका क्रेज और डिमांड को देखते हुए इसको कंटिन्यू रखा और कुछ माइनर अपडेट्स के साथ जो है इसको मार्केट में पेश किया, जिसका नाम स्कॉर्पियो क्लासिक S11 रखा गया। तो साइड प्रोफाइल में जाने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि स्कॉर्पियो क्लासिक S11 और स्कॉर्पियो एन में क्या डिफरेंस है। उसके लिए हम अलग से एक सेपरेट वीडियो तैयार करेंगे जो कि बहुत जल्द आपको चैनल पर देखने को मिलेगी। तो चलिए साइड प्रोफाइल में चलते हैं और यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पे diamond cut five spoke alloy wheel दिए गए हैं सेवनटीन इंचेस के। और अगर टायर साइज की बात करें तो यहाँ पे दो सौ पैंतीस पैंसठ आठ सत्रह की आपको टायर प्रोफाइल मिलेगी। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे जो पूरी गाड़ी में जो यहाँ पे बॉडी कलर्ड क्लेडिंग जो है आपको दी गई है प्लास्टिक के अंदर। यहाँ पे जो है ये इंडिकेटर प्लेस किया गया है। ओ से अगर हम बात करें तो ये इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल है, फोल्डेबल नहीं है। और बारिश के दौरान रूफ से जो पानी आता है वो इजीली एग्जिट हो जाए, इसके लिए यहाँ पे आपको दिया गया है। नीचे की अगर तरफ हम देखेंगे तो यहाँ पे स्कॉर्पियो की बैजिंग सिल्वर फिनिश में और मैट ब्लैक फिनिश में आपको स्किड प्लेट, नीचे आपको फुट स्टेप दिया गया है, काफ़ी हैवी ड्यूटी है। अगर ऊपर आप नोटिस करेंगे तो यहाँ पे आपको मैट ब्लैक में जो है रूफ रेल्स मिलेंगी और एंटीना है जो आपको नॉर्मल मिलेगा, इसमें आपको शार्क फिन एंटीना का ऑप्शन नहीं दिया गया है।
डोर हैंडल्स की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे आपको बॉडी कलर डोर हैंडल मिलेंगे और यहाँ पे आप फिजिकली की से इसको एक्सेस कर सकते हैं। पीछे अगर चलते हैं तो इसका जो ग्लास एरिया है वो आपको काफ़ी बड़ी साइज़ का मिलता है और जो थर्ड ग्लास है ये आपको अंदर से आप इसको ओपन कर सकते हैं। ये सिर्फ इतना ही ओपन होता है अंदर से इस साइड से। दोस्तों स्कॉर्पियो में जो आप नोटिस करेंगे कि आपको दोनों साइड जो है फ्यूल फिलर कैप मिलेगी, लेकिन जो लेफ्ट साइड में उसमें आप डीजल फिल कर सकते हैं और राइट साइड में जो है यहाँ पे डीएफ फिल्टर के लिए दी गई है। पीछे अगर हम आते हैं तो यहाँ पे जो ओल्ड स्कॉर्पियो S11 है उससे यहाँ पे लाइट जो अपग्रेड की गई है। यहाँ पे ओल्ड स्कॉर्पियो S11 में यहाँ पे एक फ्रेम आती थी ब्लैक कलर मेट ब्लैक फिनिश में, यहाँ पे इसको पूरे एक लाइट देने की कोशिश की है, सेम स्कॉर्पियो एन की तरह इसको बनाने की कोशिश की गई है। यहाँ पे जो आपको हेलोजन बल्ब के साथ टेल लाइट्स मिलेंगी और यहाँ पे बीच में आपको स्कॉर्पियो की बैजिंग मिलेगी। पीछे की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे जो है आपको कंपनी से आपको स्पॉइलर मिलता है और इसी में जो है वॉशर जो है इंटीग्रेट किया गया है। और हाई स्टॉप माउंट लैम्प की अगर बात करें तो वो आपको अंदर की साइड प्लेस मिलेगा। रियर ग्लास की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे आपको डिफॉगर्स, वाइपर, वॉशर ऊपर आ ही गया। नीचे की अगर हम बात करें तो यहाँ पे महिंद्रा का new logo, camera, registration number plate की लाइट। पीछे की तरफ अगर हम देखें तो यहाँ पे आपको दो रिवर्स पार्किंग सेंसर और रियर फुट स्टेप जो है आपको मिलेगा। बूट स्पेस की अगर बात करें तो इसमें आपको 460 लीटर का बूट स्पेस मिलता है और इसमें जो है आपको सेवन सीटिंग ऑप्शन मिलता है, तो आप इसको सीट को इस तरह यूज़ कर सकते हो। इसको नीचे दोनों तरफ जो है आप इसमें सीट यूज़ कर सकते हो। फ्रंट फेसिंग सीट्स है और इसमें आप बैठने के लिए इसको यहाँ पे आपको ग्रैब हैंडल भी दिया गया है, आप इजीली फुट स्टेप का यूज़ करके इसमें बैठ सकते हो। अगर रियर सीट की मैं बात बताऊँ तो यहाँ पे मेरे को हेडरूम तो है वो तो काफ़ी अच्छा मिल रहा है, लेकिन जब कोई सामने अगर मेरी साइज़ का पर्सन बैठेगा तो हमारे जो पैर है वो आपस में टच होंगे। तो नॉर्मली ये जो सीट्स हैं ये बच्चों के लिए यूज़ की जाती है और अगर आप सीट्स यूज़ ना करें तो इसको लगेज में बूट स्पेस के तौर पे आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे जो है आपको फिजिकली जो है फ्यूल लीड और डीएफ लीड को ओपन करने के लिए आपको दिए गए हैं। रियर डोर में अगर आप नोटिस करेंगे कि यहाँ पे जो है ये सब जो वाइपर्स के कंट्रोल है उसको कवर किया गया है और यहाँ पे ग्रेब हैंडल भी दिया गया है ये डोर के लिए। यहाँ पे जो है डोर ओपनिंग के लिए जो हैंडल दिया गया इसमें आपको मैट ब्लैक फिनिश का यूज़ किया गया है। यहाँ पे रियर में आपको दो स्पीकर्स और जब आप इसकी दोनों सीट्स यूज़ करते हो तो जो बूट स्पेस है वो बिल्कुल भी नहीं बचता है। इसमें आपको ना के बराबर इसमें बूट स्पेस मिलता है। तो चलिए बात करते हैं इसके डायमेंशंस के बारे में। तो इसमें जो आपको 1820 mm की विड्थ मिलती है और लेंथ आपको चौवालीस सौ छप्पन एम एम की मिलती है। व्हील बेस जो है वो आपको 2680 mm का मिलता है और जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो आपको 180 mm का मिलता है और हाइट आपको उन्नीस सौ पचानवे एम एम की मिलती है। तो चलिए अब चलते हैं इसकी interior तरफ। Interior की तरफ चलने से पहले हम बात करते हैं इसके इंजन स्पेसिफिकेशन के बारे में। इसमें 2.2 लीटर का turbo charge four cylinder diesel engine मिलता है जो कि 136 bhp की पावर और 319 न्यूटन मीटर का टॉर्क प्रोड्यूस करता है और कंपनी इस इंजन के साथ 18 की एवरेज क्लेम करती है।
तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं इसके ड्राइवर साइड डोर पैनल की। तो इसमें आपको ऊपर ग्लोसी ब्लैक की स्ट्रिप मिलेगी, यहाँ पे आपको सॉफ्ट टच दिया गया है और यहाँ पे जो आपको डोर ओपनिंग हैंडल है वो मैट फिनिश में दिया गया है। और इसमें यहाँ पे ऑल फोर पावर विंडो से कंट्रोल, ड्राइवर साइड विंडो से auto up auto down feature के साथ आती है। यहाँ पे आपको speaker, some magazine holder space. तो चलिए अंदर चलते हैं। ड्राइवर सीट की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे मेरे को six way adjustable driver seat मिलती है। एडजस्टमेंट मेरे को मैनुअली करना पड़ेगा। अगर मैं थाई सपोर्ट की बात करूँ तो थाई सपोर्ट काफ़ी अच्छा है और रियर सपोर्ट जो है वो काफ़ी अच्छा है। बिल्कुल जो है सीट से ग्रिप जो है मेरे को मिल पा रही है। स्टीयरिंग एडजस्टमेंट की बात करें तो इसमें सिर्फ टिल्ट स्टीयरिंग आता है, टेलीस्कोपिक नहीं आता है। और स्टीयरिंग के यहाँ पे देख सकते हैं आप ग्लोसी ब्लैक का यूज़ किया गया है और स्टीयरिंग जो है लेदर रैप के साथ आता है। राइट साइड में क्रूज कंट्रोल के ऑप्शंस और लेफ्ट साइड में मीडिया के कंट्रोल्स मिलेंगे। राइट साइड के टॉगल में आपको लाइट्स के कंट्रोल और लेफ्ट साइड के टॉगल में आपको वाइपर्स के कंट्रोल मिलेंगे। अगर डैशबोर्ड की हम बात करें तो डैशबोर्ड की साइज़ काफ़ी कम रखी गई है, जिससे आपको जो व्यू है वो काफ़ी कमांडिंग व्यू मिलता है। और आपकी जो सीट की पोजीशन है इसमें भी आपको काफ़ी अच्छा फील होता है। अगर बात करें स्टीयरिंग ग्रिप की तो स्टीयरिंग की जो ग्रिप है वो बहुत ही बेहतरीन है। तो चलिए बात करते हैं इसके डैशबोर्ड के बारे में। राइट साइड में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे O R U C controls, headlight levelling switch और डीजल फ्लूइड ओपन करने का ऑप्शन और ये डिफॉगर का बटन दिया गया है यहाँ पे। तो बात करते हैं इसके सेंट्रल कंसोल की। तो ऊपर तरफ आपको दो एसी वेंट्स मिलेंगी। यहाँ पे आपको क्रोम की सराउंडिंग दी गई है। नीचे जो है आपको टेन इंचेस का टच डिस्प्ले मिलेगा जो कि एंड्रॉयड डिस्प्ले है। और इसमें जो है महिंद्रा ने अपग्रेड तो नहीं कह सकता मैं, ये डाउनग्रेड ही मानूंगा, क्योंकि जो पहले एस इलेवन में जो इन्फोटेनमेंट आता था वो काफ़ी अच्छा आता था और ये एक एंड्रॉयड सिस्टम है। और बात करते हैं इसके कैमरा क्वालिटी की। कैमरा क्वालिटी है वो अच्छी है, मैं ये नहीं कहूँगा ये बुरी है या ज़्यादा बेटर है। और इसी के साथ में आपको यहाँ पे पियानो ब्लैक फिनिश भी मिलेगी और यहाँ पे जो आपको वुडन का टच देने की कोशिश की गई है पीछे तक। यहाँ पे जो आपको ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल के ऑप्शन मिलेंगे। यहाँ पे जो हैजार्ड लाइट का स्विच, आइडल स्टार्ट स्टॉप का बटन, यहाँ पे जो आपको मोबाइल ग्रिप के लिए कुछ ऑप्शन दिया गया है। यहाँ पे आपको 12 वोल्ट का पावर आउटलेट। गियर की अगर मैं बात करूँ तो गियर के अंदर महिंद्रा महिंद्रा ने जो है अपग्रेड किया है, क्योंकि पहले जो गियर नॉब आता था वो काफ़ी वाइब्रेशन फील कराता था और काफ़ी बिग साइज़ का था वो। लेकिन अभी जो है महिंद्रा ने एक अच्छी छोटी साइज़ का जो है गियर नॉब यहाँ पे प्रोवाइड किया है और इसमें आप ऊपर तरफ प्रेस करके इसमें रिवर्स लगा सकते हैं। उसी के पीछे जो है यहाँ पे ग्रिप मिलेगी जिसमें आप अपना मोबाइल रख सकते हैं। Manual hand brake, two cup holder. Rear की अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो आर्मरेस्ट है वो दोनों सीट के लिए सेपरेट दिया गया है, देख सकते हैं यहाँ पे।
पीछे की अगर हम बात करें तो यहाँ पे दो एसी वेंट्स, दो कप होल्डर, लेकिन मेरे ये नहीं समझ में आया कि ये जो कप होल्डर है ये थोड़े टिल्ट है, तो इसमें अब ड्रिंक्स जो है वो कैसे रख सकते हैं, क्योंकि ड्रिंक जैसे टेढ़ी है तो वो रखने से शायद गिर सकती है। ऊपर की तरफ यहाँ पे आपको मैनुअल आई आर यू मिलेगा। को पैसेंजर सन वाइजर में आपको वैनिटी मिरर मिलेगा, लेकिन लाइट का ऑप्शन नहीं है। ड्राइवर साइड सन वाइजर में आपको किसी भी प्रकार का ऑप्शन नहीं है, यहाँ पे ना टिकट होल्डर है ना वैनिटी मिरर है। बीच में जो है यहाँ पे आपको सन ग्लास होल्डर, माइक और केबिन लाइट जो है वो आपको हेलोजन बल्ब के साथ दी गई है। इसमें किसी प्रकार के एलईडी का इस्तेमाल नहीं किया गया है। बात करते हैं इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की, तो लेफ्ट साइड में जो है आपको आरपीएम मीटर मिलेगा और राइट साइड में आपको स्पीडोमीटर। बीच में आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे गियर इंडिकेशन दिखाई देगा और राइट साइड में आपको जो है फ्यूल गेज, लेफ्ट साइड में temperature gauge, trip A trip B आप इसे सेट कर सकते देख सकते हैं। यहाँ पे आपको स्विच दिए गए हैं। डैशबोर्ड की अगर बात करें तो काफ़ी अच्छा लुक जो है डैशबोर्ड में प्रोवाइड होता है। अगर हम ड्राइवर साइड डोर पैनल की बात करें तो यहाँ पे आपको ग्रैब हैंडल नहीं दिया जाता है, जबकि जब अदर डोर्स पैनल है उस पर आपको ग्रैब हैंडल दिया गया है। बात करते हैं ग्लो बॉक्स की, तो यहाँ पे ऊपर तरफ आपको ग्लोसी ब्लैक की फिनिश दी गई है और जो ग्लो बॉक्स है वो डिसेंट अमाउंट इसमें मिलता है। इसमें आपको लाइट या कूल ग्लो बॉक्स नहीं मिलता है। और बात करते हैं इसके हॉर्न की, तो हॉर्न में आपको इसमें क्रेटा टाइप हॉर्न जो है वो दे दिया गया है कंपनी के थ्रू। डोर की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे grab handle, power window switch और यहाँ पे जो है डोर ओपनिंग हैंडल, जिसकी क्वालिटी जो है मेरे को इतनी ज़्यादा पसंद नहीं आई। और यहाँ पे एक स्पेस दिया गया है, लेकिन ये किसके लिए पता नहीं, क्योंकि यहाँ पे मोबाइल भी नहीं आता है, क्या करें इसका। सीट्स के पीछे जो है आपको पॉकेट दी गई है, नीचे आपको वन लीटर बॉटल स्पेस दिया गया है। यहाँ पे जो आपको ऐसी वेंट्स दिए गए हैं। सीट की अगर हम बात करें तो यहाँ पे दो एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल रहे हैं। थाई सपोर्ट जो है वो काफ़ी अच्छा मिल रहा है, बैक सपोर्ट भी काफ़ी अच्छा है और हेडरूम जो है वो काफ़ी अच्छा है, काफ़ी काफ़ी। और यहाँ पे जो बीच में जो आपको सेंटर आर्म रेस्ट भी दिया गया है, जिसमें कि किसी भी प्रकार के कप होल्डर नहीं दिए। और ये आर्म रेस्ट जो है ये मतलब वेट के साथ ही नीचे जा रहा है, तो इसकी क्वालिटी शायद इम्प्रूव हो सकती है। बात करें इसके सेफ्टी फीचर्स की, तो इसमें दो airbag, A B S with E B D, engine immobiliser, central locking जैसे सेफ्टी फीचर्स मिलते हैं। और इसमें आपको 60 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलती है। और इसका जो सबसे प्लस पॉइंट है कि इसका जो बोनेट है उसमें आपको हाइड्रोलिक्स प्रोवाइड किए गए हैं, जबकि स्कॉर्पियो एन में ये चीज़ नहीं दी गई है। तो ये स्कॉर्पियो एन का एक नेगेटिव पॉइंट है और क्लासिक का ये पॉजिटिव पॉइंट है। तो दोस्तों ये थी हमारी वीडियो स्कॉर्पियो क्लासिक S11 के बारे में। अदर इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Thank you, keep supporting. अपना प्यार ऐसे ही बनाए रखें।